नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. खुफिया विभाग की तरफ से bihar में आतंकी हमले का अलर्ट जारी किया गया है। आपको बता दें कि यह हमला mahashivratri के दिन भी हो सकता है। वो इसलिए क्योंकि इस दिन शिवालयों में और साथ ही साथ आसपास के मंदिरों में काफी भीड़ जुटती है और ऐसे में कहीं ना कहीं खुफिया विभाग की तरफ से इस बात की जानकारी दी जा रही है कि आतंकी हमला bihar के तमाम स्टेशनों और मंदिरों में हो सकता है। इस बात की खबर उन्हें कहीं से मिली है। अब इसके अलावा क्या कुछ कह रहे हैं खुफिया विभाग और क्या है पूरी जानकारी, आपको विस्तार से बताते हैं। खुफिया विभाग ने bihar में आतंकी हमले का अलर्ट जारी किया है। यह हमला mahashivratri के दिन हो सकता है। इस दिन bihar के प्रायः सभी मंदिरों और शिवालयों में काफी भीड़ जुटती है। आतंकी इस मौके का फायदा उठाने की कोशिश कर सकते हैं। खुफिया विभाग के अलर्ट के बाद छपरा का जिला प्रशासन मुस्तैद हो गया है। छपरा के जिलाधिकारी अमित कुमार ने छपरा सदर, मढ़ौरा और सोनपुर के एसडीओ को इस बाबत जरूरी एहतियाती इंतजाम करने को कहा है। छपरा जिले के सोनपुर में भगवान हरिहर नाथ यानी शिव का काफी प्राचीन मंदिर है। यह मंदिर patna और वैशाली जिलों के मुख्यालय से बिल्कुल सटा है। इस वजह से यहां पर शिवरात्रि पर काफी भीड़ होती है। शिव पार्वती के मिलन का महापर्व शिवरात्रि है जो 11 मार्च को है। छपरा डीएम के पत्र के मुताबिक इस दिन शिव बारात, शोभा यात्रा, भीड़ भाड़ वाले इलाके, मेला क्षेत्र, रेल यातायात व ट्रेन पर आतंकी हमला हो सकता है। डीएम ने मंदिरों और सभी भीड़ भाड़ वाले स्थलों पर विशेष सुरक्षा इंतजाम करने को कहा है। खुफिया विभाग के अलर्ट के मुताबिक इंडियन मुजाहिदीन और आईएसआई का स्लीपर सेल mahashivratri पर्व पर भीड़ भाड़ इलाकों में आतंकी घटनाओं को अंजाम दे सकता है। सारण जिले के प्रसिद्ध शिव मंदिर, धन्नी धर्मनाथ मंदिर, हरिहरनाथ मंदिर, सोनपुर, सिलहौड़ी शिव मंदिर, मढ़ौरा आमी स्थित अंबिका भवानी मंदिर, ढोरनाथ, लहलादपुर, जनता बाजार समेत अन्य मंदिरों जहां mahashivratri पर मेला भी लगता है, वहां पर विशेष सुरक्षा व्यवस्था करने का निर्देश दिया गया है। मंदिर के अलावा अन्य संवेदनशील स्थानों पर आवश्यकता अनुसार पर्याप्त संख्या में सहस्त्र पुलिस बल, लाठी बल, गृह रक्षक, महिला बल एवं सादे लिबास में पुलिस बल को तैनात करने का निर्देश दिया गया है। जिला प्रशासन ने यातायात एवं अन्य भीड़ के दबाव के स्थानों पर बैरिकेडिंग एवं ड्रॉप गेट लगाने का निर्देश दिया है। उसके साथ ही अत्यधिक भीड़भाड़ वाले इलाकों में ध्वनि विस्तारक यंत्र एवं अन्य सभी प्रकार की व्यवस्था करने का निर्देश दिया गया है। इस दौरान मेला व मंदिरों में ध्वनि प्रदूषण न हो, उस पर भी ध्यान रखा जाएगा। mahashivratri पर शहर एवं अन्य क्षेत्रों में शिव बारात पर शोभा निकाली जाएगी। इसमें बैंड बाजा सहित अनेक पशु शामिल रहते हैं, जिसमें भारी जन समुदाय भाग लेते हैं, झांकी निकलती है, इसलिए शोभा यात्रा में सुरक्षा की व्यवस्था की जाएगी।
शिवरात्रि को लेकर मंदिर परिसर व उसके आसपास के इलाकों एवं मेला क्षेत्र में सीसीटीवी कैमरा लगाने के निर्देश दिए गए हैं। तो आपको बता दें कि इंडियन मुजाहिदीन के स्लीपर सेल की नजर इस भीड़ पर टिकी है। Mahashivratri के दिन प्रायः हर मंदिर में हर जगह पर भीड़ ज्यादा होती है और ऐसे में खुफिया विभाग की तरफ से पूरे bihar को लेकर आतंकी हमले का अलर्ट जारी किया गया है। इसलिए आप भी सुरक्षित रहें। हमारी आपसे यही अपील होगी कि जरूरत ना हो तो कम से कम कल घर से बाहर ना निकलें। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।